नमस्कार दोस्तों, भाइयों, प्यारे किसान साथियों, स्वागत करता हूं आप सभी का infotech farming leader चैनल पर। आज तारीख हो चुकी है तीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस। किसान भाइयों, वार है रविवार, समय हुआ है अभी हाल फिलहाल पौने नौ, आठ बज के चालीस बयालीस मिनट का समय हुआ है। आज हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश की और ऑल इंडिया की साप्ताहिक समीक्षा की, प्याज साप्ताहिक समीक्षा की। किसान भाइयों, इस प्याज साप्ताहिक समीक्षा के पूरे वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं, प्याज में होगा बड़ा धमाका दस नवंबर के बाद बड़ा उलटफेर प्याज में, और प्याज इस बार चालीस पार। ये तीन चार मैंने पॉइंट इसमें नोट किए किसान भाइयों, ये चार पांच पॉइंट के मेरे बारे में मैं जानकारी दूंगा। साथ ही साथ पिछले आठ दिन में हमारे साथ क्या क्या हुआ, मंडियों में कितनी ऊपर ऊपर गया प्याज, कितना नीचे आया, ये भी जानकारी देने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो मैं किसान भाइयों आपसे कहूँगा कि ये जो आठ दिन है इसमें मात्र एक बाईस तारीख है हमारी ऐसी जिस दिन मंडी हमारी चालू थी। बाईस तारीख को मंडी चालू थी किसान भाइयों, ये आपको भी पता है और मेरे को पता है। इसके बाद मंडी बंद थी। तो बाईस तारीख के दिन किसान भाइयों आवक की जानकारी दूंगा मैं आपको। बाईस तारीख के दिन दीपावली के एक दिन पहले मंडी चालू थी और उस दिन क्या रेट रहा था प्याज का, कितनी आवक थी। चालीस हज़ार पैकेट प्याज की आवक थी, आठ हज़ार आलू की आवक थी और बारह हज़ार लहसुन की आवक थी। किसान भाइयों अगर मैं बात करूँ तो तेईस सौ साढ़े तेईस सौ रुपये का रेट निकल कर आया था इंदौर की चौतरा मंडी में प्याज का उस दिन। और आलू बिका था हमारा लाकर दो हज़ार और हमारा ज्योति अट्ठारह सौ रुपये। लहसुन का भी उस दिन रेट अच्छा खासा हमें देखने को मिला था बत्तीस सौ तैंतीस सौ रुपये तक किसान भाइयों। तो ये तो हो गई बाईस तारीख की बात। दूसरे दिन तेईस तारीख के दिन किसान भाइयों धनतेरस, चौबीस के दिन किसान भाइयों रूप चौदस, पच्चीस के दिन हमारा अमावस्या और छब्बीस के दिन हमारा पड़वा, सत्ताईस तारीख के दिन हमारा भाई दूज और अट्ठाईस तारीख के दिन मंडी चालू रिटर्न हो गई थी किसान भाइयों। अट्ठाईस तारीख के दिन मंडी चालू हुई और अट्ठाईस तारीख के दिन किसान भाइयों क्या रेट निकल कर आया, इन सभी विषयों को लेकर हम बाद में चर्चा करेंगे। पहले ये छोटा सा एडवर्टाइजमेंट है, ये देख लीजिए आप। पंचानवे प्रतिशत अंकुरण है नेफिट का, एलोरा और प्रशांत का बेस्ट क्वालिटी प्याज बीज कण, फ्री कैश ऑन डिलीवरी। किसान भाइयों प्याज बीज के लिए संपर्क करें तुरंत इस नंबर पर। गोपाल जी पाटीदार के नंबर है triple nine three seven double three eight five three, निन्यानवे नौ सौ सैंतीस तैंतीस आठ सौ तिरपन, double nine nine three seven three three eight five three. Number लिख लीजिए किसान भाइयों आपने। क्वालिटी देख लीजिए थोड़ी सी आप, ये है जर्मिनेशन वाली क्वालिटी, देखिए आप पंचानवे प्रतिशत जर्मिनेशन हुआ है प्याज बीज का। ये कण की क्वालिटी देखिए आप, बहुत बोल्ड माल है किसान भाइयों, आप विश्वास कीजिए। प्याज देखिए आप, पूरा एलोरा गुलाबी प्याज है किसान भाइयों। ये हमारे देवास जिले के रहने वाले हैं भाई साहब, तो मेरा आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा कि इनको आप तुरंत संपर्क करें और अपना प्याज बीज मंगवा सकते हैं। अगर आप मंगवाना चाहें तो आपका बेनिफिट होगा इसमें, क्योंकि इसमें कैश ऑन डिलीवरी होगी, आपके घर पे माल आएगा और देने माल आपके घर पे आएंगे। इसके बाद आपका प्याज का जो बीज है वो जर्मिनेशन के लिए तैयार करेंगे, वो बताएं उस हिसाब से उसको जर्मिनेट आपको करना है। आधा पेमेंट देना, आधा आपको रोकना है, ये मेरी गारंटी के हिसाब से। और मेरे चैनल का नाम लेंगे तो दस परसेंट डिस्काउंट। तो चलिए किसान भाइयों, ये तो हो गई बात। नंबर मैं बता देता हूँ आपको गोपाल जी राजपूत के सॉरी गोपाल जी पाटीदार के, triple nine three seven double three eight five three. फिर से हम बात करेंगे किसान भाइयों प्याज साप्ताहिक समीक्षा की। अट्ठाईस तारीख के दिन हमारा जो इंदौर मंडी में आवक रहा था वो रहा था किसान भाइयों चालीस हज़ार पैकेट का, ठीक है। और 28 तारीख के दिन हमारे बीच में जो फकीराबा 132 नंबर फड़ के मालिक है वो नहीं रहे थे किसान भाइयों। वहीं अगर मैं बात करूं किसान भाइयों 28 तारीख के दिन pyaj ka bhav, तो प्याज बिका था पच्चीस सौ अस्सी रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से 28 तारीख के दिन। एक दो लोट ऊपर ऊपर भी गए थे किसान भाइयों। और रही बात हमारे किसान भाइयों लहसुन की, तो देसी लहसुन हमारी बाईस सौ रुपये तक, जीटू तीस हज़ार सॉरी तीन हज़ार और हमारी ऊटी चार हज़ार रुपये तक बिकी थी। आलू ज्योति अट्ठारह सौ रुपये और लाकर उन्नीस सौ दो हज़ार रुपये बिका था किसान भाइयों अट्ठाईस तारीख के दिन, यानी कि कल सॉरी परसों, कल है, कल थी उनतीस तारीख यानी उनतीस अक्टूबर और आज है तीस अक्टूबर। बात करेंगे किसान भाइयों उनतीस अक्टूबर की कल की। कल का मैंने इसमें लाइव वीडियो दिया है एक हमारा इंदौर मंडी का, देख लीजिएगा आप। कल किसान भाइयों प्याज की अगर मैं बात करूँ तो एक लोट बीजू माल था जो करीबन तीन हज़ार इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका है। करीबन ये मान के चलें कि दो हज़ार से लगा के पच्चीस सौ के बीच में मिनिमम मिनिमम बीस लोट बिके हैं पूरी मंडी में। पुरुषोत्तम दास जी, नारायण दास जी ने कल किसान भाइयों पच्चीस सौ अस्सी रुपये का एक लोट खरीदा। मालवा ट्रेडिंग वाले ने इकतीस सौ इक्यावन रुपये सॉरी तीन हज़ार इक्यावन रुपये का एक लोट खरीदा किसान भाइयों। बाकी मालवा वाले के यहाँ पे सोलह सौ रुपये से लगा के चौबीस सौ रुपये के बीच में आठ दस लोट बिके किसान भाइयों, इसमें कोई दो मत की बात नहीं है, कल की बात है ये किसान भाइयों। आज हम बात करेंगे किसान भाइयों अब आज की, तो किसान भाइयों आज तो मंडी बंद है, लेकिन मैं कल के मंडी के भाव आपको देने वाला हूँ। कल कौन सी मंडी में क्या भाव रहा, तो शाजापुर मंडी किसान भाइयों हमारी लास्ट ऊपर में दो हज़ार इक्कीस सौ रुपये तक बिका प्याज। बात करें लहसुन की तो लहसुन अट्ठाईस सौ रुपये तक बिका कल शाजापुर मंडी में। और इंदौर मंडी की बात करेंगे तो इंदौर मंडी में कल प्याज ऊपर में तीन हज़ार इक्यावन एक लोट, पच्चीस सौ का एक लोट, पच्चीस सौ अस्सी रुपये पुरुषोत्तम दास जी नारायण दास जी का एक लोट। बाकी किसान भाई होलसेल मॉडल भाव की अगर मैं बात करूं तो बारह सौ रुपये से लगा के बाईस सौ रुपये का मॉडल भाव कल निकल कर आया था इंदौर की चौथरा मंडी में। अब हम बात करेंगे किसान भाइयों साप्ताहिक समीक्षा के पहले दो मंडियों की, तीन मंडियों की जानकारी, दो मंडियों की, मात्र दो मंडियों की। इसके बाद हम आएंगे पॉइंट पर साप्ताहिक समीक्षा के। सोलापुर मंडी की बात करेंगे किसान भाइयों। सोलापुर मंडी में किसान भाइयों उनतीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस कल कितनी अराइवल हुई, वन फिफ्टी फाइव ट्रक यानी कि एक सौ पचपन ट्रक की अराइवल हुई। यहाँ पर गोल्टी एक हज़ार से लगा के चौदह सौ रुपये बिकी, गोल्टा पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये, मीडियम प्याज पच्चीस सौ रुपये से लगा के उनतीस सौ रुपये, मुक्कल प्याज तीन हज़ार से लगा के इकतीस सौ रुपये और एक्स्ट्रा सुपर प्याज जो पचपन एम एम प्लस होता है वो इकतीस सौ रुपये से लगा के बत्तीस सौ रुपये। वीआईपी प्याज के रेट बिका, यानी कि एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो एक्सपोर्ट होता है साउथ अमेरिका, दुबई, सिंगापुर और हमारे साउथ अमेरिका के जितने भी देश हैं, इन सभी देशों में जो वीआईपी प्याज एक्सपोर्ट होता है सोलापुर महाराष्ट्र साइड का, वो तीन तीन हज़ार तीन सौ रुपये से लगा के तीन हज़ार पाँच सौ प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका। नए प्याज का नया प्याज कितना अराइवल था, तो नया प्याज किसान भाइयों फिफ्टीन ट्रक अराइवल हुआ, यानी कि पंद्रह ट्रक का अराइवल था नया प्याज। गोल्टा है पाँच सौ रुपये से लगा के ग्यारह सौ रुपये, किसान भाई गोल्टा है पाँच सौ से लगा के ग्यारह सौ रुपये नया प्याज का, और मीडियम क्वालिटी में बारह सौ रुपये से लगा के अट्ठारह सौ रुपये, टॉप क्वालिटी किसान भाइयों अट्ठारह सौ से लगा के बाईस सौ रुपये। नया सफ़ेद प्याज का आ, कितना अराइवल हुआ? न्यू वाइट ऑनियन अट्ठारह गाड़ी अट्ठारह व्हीकल यानी कि अट्ठारह गाड़ी अट्ठारह ट्रक का आगमन हुआ किसान भाइयों कल सोलापुर मंडी में नए ट्रक का सफ़ेद प्याज का। किसी के पास अगर सफ़ेद प्याज हो तो अच्छा बिक रहा है वो। आ, बात कर लेते हैं यहाँ पर गोल्टा की, तो एक हज़ार से पंद्रह सौ रुपये में बिका सफ़ेद प्याज गोल्टा। मीडियम प्याज पंद्रह सौ से लगा के इक्कीस सौ रुपये में वाइट कलर का मीडियम प्याज। टॉप क्वालिटी प्राइस बाईस सौ रुपये से लगा के इकतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका, जो एक्सपोर्ट क्वालिटी का सफ़ेद प्याज है वो। वहीं अगर मैं बात करूँ किसान भाइयों कल सोलापुर मार्केट में, तो सोलापुर मार्केट कल दो सौ रुपये तेज़ी के साथ हमें देखने को मिला। अब हम बात करेंगे किसान भाइयों कर्नाटक राज्य का बेंगलुरु राजधानी और विजयपुर मंडी की। अराइवल हुआ है यहाँ पर यशवंतपुरा मार्केट में चौवालीस हज़ार चार सौ चौरानवे बैग और दक्षिणपुरा मार्केट में इक्कीस सौ इक्यावन बैग। टोटल ट्रक का अराइवल हुआ है दो सौ तीस ट्रक, बैग है छियालीस हज़ार छः सौ पैंतालीस। महाराष्ट्र का जो प्याज आता है जोड़ छोपड़ा वो आठ सौ से पंद्रह सौ रुपये बिका है किसान भाइयों। बगैर कलर वाला प्याज महाराष्ट्र का वो पंद्रह सौ से चौबीस सौ रुपये के बीच में बिका है। गोल्टा बाईस सौ रुपये से लगा के तेईस सौ रुपये बिका है। जो हमारा टॉप क्वालिटी प्याज बिकता है ना इंदौर मंडी में, हमारा जो विजयपुर मंडी में किसान भाइयों, साउथ में गोल्टा बिका है इस रेट में। गोल्टा बाईस सौ रुपये से लगा के तेईस सौ रुपये। मीडियम प्याज बिका है किसान भाइयों पच्चीस सौ रुपये से लगा के छब्बीस सौ रुपये, जबकि यहाँ पे हमारा एक्सपोर्ट होता है वो प्याज बिकता है इस रेट में। मुक्कल प्याज बिका है किसान भाइयों सत्ताईस सौ रुपये से लगा के अट्ठाईस सौ रुपये। बिग नॉर्मल यानी कि जो बड़ा प्याज है, जो नॉर्मल साइज का प्याज है वो इकतीस सौ रुपये से लगा के बत्तीस सौ रुपये। और जो एक्स्ट्रा सुपर है जो एक्सपोर्ट होता है किसान भाइयों, एक्स्ट्रा सुपर बिग बेस्ट साठ एम एम से सत्तर एम एम प्लस, वो बत्तीस सौ रुपये से लगा के तैंतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका है। कहाँ पे? साउथ की मंडी में, साउथ की कर्नाटक की बीजापुर मंडी में। वहीं बात करें किसान भाइयों अस्सी सत्तर सत्तर एम एम से अस्सी एम एम प्लस वाला जो प्याज है वो तैंतीस सौ रुपये से लगा के चौंतीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका है। कर्नाटक में नया प्याज है सौ ट्रक का आगमन, तीस प्रतिशत बेस्ट प्याज है और सत्तर प्रतिशत खराब प्याज है। अब देख लीजिए आप, बहुत सारे कह रहे थे ना कि साउथ में प्याज बहुत है, बहुत है, साउथ में प्याज बहुत, अरे है, लेकिन वो बेकार प्याज है, वो अच्छी क्वालिटी का प्याज नहीं और बिल्कुल है नहीं। देखिए आप सौ ट्रक आ रहा है जबकि बहुत सीजन है वहाँ का, फिर भी सौ ट्रक है मात्र। गोल्टी नौ सौ से चौदह सौ रुपये बिकी है ये। गोल्टा पंद्रह सौ सत्रह सौ रुपये। मीडियम प्याज, ये नए प्याज का मैं रेट दे रहा हूँ आपको। मीडियम प्याज अट्ठारह सौ से दो हज़ार रुपये। मुक्कल बेस्ट क्वालिटी का बाईस सौ रुपये से लगा के चौबीस सौ रुपये। एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज एक दो लोट किसान भाई छब्बीस सौ रुपये से लगा के अट्ठाईस सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका है कर्नाटक मंडी में नया प्याज। ठीक है, तो ये तो हो गई हमारी तमाम मंडियों की जानकारी। अब हमने जब जब भविष्यवाणी की तब तब हमारी भविष्यवाणी सही हुई, यानी कि हमने प्याज साप्ताहिक समीक्षा का जब जब वीडियो बनाया तब तक हमारा प्याज साप्ताहिक समीक्षा का वीडियो सही गया। और इस साप्ताहिक समीक्षा के वीडियो में गारंटी लेता हूं दस नवंबर के बाद बड़ा उलटफेर होगा। दस नवंबर के बाद प्याज चालीस रुपये पार बिकेगा, इसमें कोई दो मत की बात नहीं है। आज हुआ है तीस अक्टूबर, कल है इकतीस अक्टूबर शायद, या एक नवंबर, मेरे को पता नहीं है, लेकिन हो सकता है तीस अक्टूबर इकतीस अक्टूबर होगा कल। कल मंडी चालू हो जाएगी हमारी और कल इकतीस अक्टूबर होगा।
लगभग छठ पूजा भी चालू हो चुकी है हमारी। तो कहने का मतलब सीधा सा तात्पर्य ये है मेरे किसान भाइयों कि आप इंतज़ार कीजिए, लेकिन इतना इंतज़ार मत कीजिए कि आपको दिक्कत आए बाद में। आप धीरे धीरे अपना प्याज निकालते रहें, उसी में आपका फ़ायदा है मेरे किसान भाइयों, मेरे प्यारे किसान भाई। तो किसान भाइयों, आपसे सिर्फ इतना सा निवेदन है कि प्याज को रोक के ना रखें, धीरे धीरे निकालें और मंडी में एकदम से भीड़ भी ना करें। अगर मान लो शाजापुर मंडी अभी 2000 चल रही है, 2100 चल रही है, कल से शाजापुर मंडी 2500 पर आती है, तो आप क्या करेंगे, एकदम से भीड़ कर देंगे। ऐसा नहीं करने का, सीमित मात्रा में अपना प्याज निकालते रहें, धीरे धीरे अपना प्याज निकालते रहें, लेकिन प्याज को रोक के नहीं रखना। अगर जैसे आपने प्याज को रोका कि फिर प्याज का भाव नहीं आने वाला, ये मैं आपको बता दूं। प्याज को निकालते नहीं, धीरे धीरे निकालते रहें, एकदम से भीड़ ना करें और प्याज को रोकना भी नहीं है। तो किसान भाइयों, 10 नवंबर तक प्याज का भाव 40 पार जाएगा और ये हमारी भविष्यवाणी सही निकलेगी। हमारी प्याज साप्ताहिक समीक्षा की जो रिपोर्ट है ये बिल्कुल सही सही निकलेगी। प्याज में होगा बड़ा धमाका, 10 नवंबर के बाद बड़ा उलटफेर होने वाला है किसान भाइयों। तो फिर से मैं आप सबसे निवेदन करूंगा कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करे बगैर बाहर ना जाए। सभी किसान भाइयों का धन्यवाद। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत। इक्कीस सौ पच्चीस रुपये में इंदौर की चौइत्रा मंडी में ये लॉट बिका है किसान भाइयों। किसान भाइयों, मैं आपको नंबर बता देता हूँ एक बार फिर से पुनः, अगर आपने नंबर नहीं नोट किए हैं तो मैं आपको नंबर फिर से बोल देता हूँ हमारे गोपाल जी पाटीदार के, triple nine three seven double three eight five three number note कीजिए और तुरंत जाइए, फ़ोन लगाइए उन्हें कण के लिए। अगर आप कण खरीदना चाहते हैं तो बेस्ट क्वालिटी का एलोरा और प्रशांत का बेस्ट क्वालिटी प्याज बीज कण है उनके पास किसान भाइयों। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। ये लॉट इक्कीस सौ रुपये का बिका है इंदौर की चौइत्रा मंडी में।